नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो के अंदर। दोस्तों बेसिकली कल के वीडियो के अंदर जिस तरह से मैंने बोला था कि मार्केट के अंदर अभी सेलिंग आ सकती है, क्योंकि मार्केट अभी चल रहा था लाइफ टाइम हाई की तरफ और वहाँ पर जैसे हम लोगों को कुछ पैटर्न्स वगैरह देखने को मिल गए और जैसे कि इतना बड़ा ट्रेंड चल रहा था उसके बाद में मतलब ग्लोबली अगर देखा जाए तो कोई भी न्यूज़ भी नहीं थी, ग्लोबल मार्केट भी सही सही जा रहा था, लेकिन हमारा जो इंडियन मार्केट था उसके अंदर इतनी बड़ी तेज़ी मतलब एक्सपेक्टेड नहीं था। उसकी वजह से यहाँ पर जो सेलिंग आने की शुरुआत हो गई और उसके बाद में आप लोग देख सकते हो काफ़ी बढ़िया सी सेलिंग हमें देखने को मिल गई है मार्केट के अंदर। तो अभी दोस्तों जान लेते हैं कि कल के लिए हमारा किस तरह से मार्केट बिहेव कर सकता है और अगर देखा जाए बाद में तो फ्यूचर में मतलब कल के दिन हम लोग किस तरह से मार्केट को देख सकते हैं, किस तरह से उसका एनालिसिस कर सकते हैं और किस तरह से अगर ट्रेड प्लान करना है तो किस तरह से प्लान कर सकते हैं, वो सब चीज़ें अभी मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो, यहाँ पर दोस्तों आप लोग जैसे कि देख पाओगे यहाँ पर मैं आ चुका हूँ निफ्टी के 50 minute time sorry 30 minute time frame के अंदर और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ इसको पहले टाइम फ्रेम को बड़ा कर लेता हूँ, मतलब कि एक वन डी टाइम फ्रेम के अंदर हम लोग आते हैं। और यहाँ पर अगर देखा जाए दोस्तों जैसे कि मैंने प्रीवियस एक लेवल ड्रॉ की थी उसको फिर से एक बार आपको ड्रॉ करना पड़ेगा, फिर आपको थोड़ी बहुत चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएगी। सो यहाँ पर ये वाली जो लेवल थी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, क्योंकि इसके अंदर ये वाला जो रेजिस्टेंस है, सॉरी एक सेकेंड, यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस फेस किया था और उसी उसी के चलते यहाँ पर दोस्तों मार्केट उसी के आसपास आया था। ठीक है, इस तरह से हमारा कुछ मार्केट यहाँ पर फिलहाल चल रहा था। ओके, उसके बाद में अगर देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर हमें मार्केट जैसे कि मैंने कल बोला था कि यहाँ पर सेलिंग आ सकती है और उसी के बाद में आज आ, मतलब इतनी भी सेलिंग एक्सपेक्टेड नहीं थी जितने कि आप लोग देख सकते हो, इतना बड़ा गैप हमें देखने को मिल गया। उसके बाद में जो प्रीवियस लेवल थी जो मेरी आ, मैंने बोला था कि nineteen thousand nine hundred and eighty six eighty five के आसपास की कुछ लेवल बोली थी, एक्चुअली वो जोन था। ओके, और तो इसके अंदर जिस तरह से आप लोग देख सकते हो यहाँ पर बढ़िया सा यहाँ पर गैप देखने को मिला, मतलब कि एक गैप डाउन मार्केट ओपन हुआ, उसके बाद में हमें कुछ इसके मतलब इस लेवल के आसपास का भी मार्केट यहाँ पर क्लोज हो चुका है। सो, अभी अगर हम लोग क्या करते हैं निफ्टी के अंदर अगर टाइम फ्रेम को कम करते हैं थर्टी मिनट टाइम फ्रेम के अंदर अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर दोस्तों थर्टी मिनट टाइम फ्रेम के अंदर हमें थोड़ा संभाल के खेलना पड़ेगा, मतलब संभाल के चलना पड़ेगा मार्केट के अंदर, क्योंकि यहाँ पर ऐसे मोमेंट पे मार्केट आकर के रुका है कि यहाँ पर दोस्तों कुछ भी हो सकता है। अगर आप लोग यहाँ पर गलत ट्रेड ले लोगे तो उसके बाद में हो सकता है कि यहाँ पर आप लोग ट्रैप हो जाओगे। सो ये सब चीज़ें अभी अगर यहाँ पर दोस्तों कुछ लेवल्स अभी यहाँ पर अगर ड्रॉ की जाए तो यहाँ पर ये वाली जो रेजिस्टेंस लेवल है, एक्चुअली यहाँ पर एक जोन है, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ एक जोन ही ड्रॉ कर लेता हूँ यहाँ पर। सो बेसिकली अगर देखा जाए तो ये वाला एक जोन है और इस जोन के आसपास अभी मार्केट आ चुका है। सो बेसिकली दोस्तों जैसे ये जोन नीचे की साइड में ब्रेक होगा तभी हम लोगों को यहाँ पर सेलिंग की साइड की भी एंट्री मिल सकती है, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैं आपको फिर से एक बार बोल देता हूँ, यहाँ पर ये वाला जो सपोर्ट जोन है तो यहाँ पर काफ़ी सारे बायर्स बैठे जो कि मार्केट को ऊपर के साइड में उठा सकते हैं। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर देखा जाए यहाँ पर अगर सपोर्ट के सपोर्ट ब्रेक होने के बाद में अगर मार्केट नीचे की साइड में आता है तो दोस्तों जैसे कि मैंने काफ़ी वीडियोस के अंदर बोला है कि जैसे सपोर्ट ब्रेक होता है तो सपोर्ट के नीचे की साइड में हम लोगों को जो हमारे कैंडलस्टिक पैटर्न्स होते हैं उनकी एक्यूरेसी काफ़ी हद तक ज़्यादा देखने को मिल जाती है। तो अगर सपोर्ट ब्रेक होता है, अगर कल के दिन मान लो कल के दिन अगर सपोर्ट ब्रेक हो जाए, उसके बाद में दोस्तों जैसे सपोर्ट के नीचे मार्केट आएगा और नीचे की साइड में अगर आपको कोई भी रिवर्सल पैटर्न मिल जाए, मतलब एक बुलिश पैटर्न आपको यहाँ पर अगर नीचे की साइड में देखने को मिल जाए यहाँ पर सपोर्ट के नीचे की साइड में, तब वहाँ पर आप लोग ट्रेड प्लान कर सकते हो बाइंग की साइड के अंदर। मतलब कि दोस्तों एक डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड के अंदर कन्वर्ट कर देगा, ऐसा हम लोग यहाँ पर कंसिडर करके चल सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर थोड़ा समझने की ज़रूरत है। यहाँ पर दोस्तों अगर मैं और एक लेवल यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी आई थिंक ओके, चलो ये वाले जो मतलब डे डे का जो हाई है, मतलब आज का जो हाई था उसी के आसपास इस वाले लेवल को हम लोग बाद में कंसिडर करेंगे। लेकिन इस लेवल के ऊपर मतलब जो मैंने ड्रॉ की थी और ये वाला मतलब ये पूरा जोन आप लोग कंसिडर कर लो, जैसे ये वाला जोन जैसे ब्रेक होगा, ओके, सो इस जोन के ऊपर मार्केट निकलने के बाद में हम लोगों को ट्रेड करना है। मतलब कि दोस्तों ये वाला जो जोन है अभी जिस जोन के अंदर अभी अगर मार्केट चल रहा है आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, इस जोन के अंदर अगर मार्केट रहेगा तो यहाँ पर बाइंग या सेलिंग हम लोग कोई भी यहाँ पर ट्रेड नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मार्केट ट्रैप करने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि यहाँ पर इतना बड़ा गैप तो हो सकता है दोस्तों मार्केट अभी धीरे धीरे ऊपर की साइड में भी जा सकता है। तो अभी दोस्तों अगर यहाँ पर देखा जाए तो मार्केट यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, मार्केट के अंदर हो सकता है गैप अप आ जाए, गैप डाउन आ जाए, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा मतलब नॉर्मल जो न्यूट्रल ओपनिंग भी हो सकती है यहाँ पर। तो अगर यहाँ पर देखा जाए तीन कंडीशन से, यहाँ से अगर दोस्तों मार्केट धीरे धीरे ऊपर की साइड में जाएगा तो यहाँ पर इस सपोर्ट मतलब ये जो रेजिस्टेंस है सॉरी इस रेजिस्टेंस जोन के आसपास आप लोग यहाँ पर सेलिंग भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन अगर स्लो यहाँ पर बाइंग आए तो। उसके बाद में दोस्तों अगर देखा जाए नीचे की साइड में तो यहाँ पर अगर गैप डाउन ओपन होता है तो गैप डाउन के बाद में दोस्तों यहाँ पर नीचे की साइड में अगर कोई भी आपको बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न अगर देखने को मिल जाए, वहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, मतलब बाइंग साइड बाइंग साइड की तरफ हम लोग जा सकते हैं, क्योंकि ये सपोर्ट की नीचे की साइड में आ जाएगा, वहाँ पर हम लोगों को काफ़ी अच्छी एक्यूरेसी देखने को मिल जाएगी। उसके बाद में दोस्तों अगर देखा जाए, अगर मान लो यहाँ पर अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो गैप गैप अप ओपन होने के बाद में दोस्तों अगर मतलब कि यहाँ पर मैंने जैसे बोला कि यहाँ पर अगर स्लोली मार्केट ऊपर के साइड में जाएगा तो वहाँ पर हम लोगों को यहाँ पर सेलिंग साइड देखने को मिल सकती है, अगर वहाँ पर प्रॉपर मार्केट उस तरह से चले तो। अगर गैप अप ओपन हो जाए तो उसके बाद में दोस्तों हम लोगों का जो पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा वो किस तरह से रहेगा। अगर गैप अप ओपन होता है तो गैप अप ओपन होने के बाद में मान लो यहाँ पर कहीं पे गैप अप ओपन हो जाए तो आपको क्या करना है, ये वाला जो जोन है इस जोन के आसपास आपको कुछ भी नहीं करना है। जैसे इस जोन को ब्रेक कर देगा, अप साइड की तरफ ब्रेक करे, डाउन साइड की तरफ ब्रेक करे, उस साइड में आपको डायरेक्शनल ट्रेड ले सकते हो। दोस्तों बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी को मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर बैंक निफ्टी को ओपन कर लेता हूँ और दोस्तों बैंक निफ्टी के अंदर भी हमें ऑलमोस्ट उसी तरह से देखने को मिल जाता है, क्योंकि दोनों भी मार्केट इसी तरह से चल रहे हैं, लोगों को ट्रैप भी कर रहे हैं, किस तरह से सेलिंग आ रही है, तो दोनों में अच्छे से सेलिंग भी आ रही है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, पहले वन डी टाइम फ्रेम के अंदर चल जाते हैं और वन डी टाइम फ्रेम के अंदर देखते हैं। यहाँ पर वन डी टाइम फ्रेम के अंदर मैंने वही लेवल्स बताई थी, वो लेवल्स आपको फिर से एक बार यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ। ये वाला जो जोन था उसी जोन के आसपास अभी मार्केट आ चुका है। सो, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इस जोन के आसपास अभी मार्केट यहाँ पर आ चुका है। सो, यहाँ पर दोस्तों इसी जोन के आसपास अभी मार्केट आ चुका है और यहाँ पर अगर देखा जाए तो मार्केट उस उसका एक सपोर्ट भी यहाँ पर ले सकता है। अगर हो सकता है मार्केट यहाँ पर इसका सपोर्ट लेकर के ऊपर की साइड में फिर से जाए तो इसको क्या करता हूँ मैं टाइम फ्रेम को फिर से यहाँ पर कम कर लेता हूँ, फिर हमें कुछ अच्छी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। सो यहाँ पर भी उसी तरह से मार्केट देखने को मिल रहा है और यहाँ पर आपको ऊपर की साइड में ये वाला जोन देखने को मिल जाएगा यहाँ पर इसके आसपास का। सो बेसिकली अगर देखा जाए तो इसके आसपास का आप लोग यहाँ पर जोन कंसिडर करके चल सकते हो। सो, यहाँ पर भी सेम चीज़ें देखनी है आपको। यहाँ पर भी अगर सपोर्ट के नीचे की साइड में मार्केट जाता है तो ये वाले जोन के आसपास आपको संभाल के चलना है। यहाँ पर अगर और एक लेवल डाली जाए तो यहाँ पर ये वाली लेवल, तो इसके बीच में तो बिल्कुल भी मतलब आपको ट्रेड ही नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ट्रैप होने के चांसेस है इन दोनों जोन के अंदर। मतलब कि अगर यहाँ पर मैं अगर अच्छे से ड्रॉ कर लेता हूँ तो इसके अंदर तो बिल्कुल भी एंट्री नहीं लेनी है, और अगर इससे नीचे जाता है मार्केट तो यहाँ पर बुलिश पैटर्न देखने के बाद में ऊपर की साइड में आप लोग ट्रेड ले सकते हो। उसके बाद में अगर देखा जाए तो इस जोन से अगर प्रॉपरली ऊपर की साइड में जाए तो इसके ऊपर अगर मार्केट जाएगा तो वहाँ पर दोस्तों आप रिटेस्ट पे यहाँ पर मतलब ट्रेड भी कर सकते हो, अच्छे से अगर पैटर्न वगैरह देखने को मिल जाए उसके हिसाब से यहाँ पर इस वाले रेजिस्टेंस के ऊपर। और दोस्तों सपोर्ट के नीचे के जैसे कि मैंने आपको बता दिया था, सपोर्ट के नीचे आने के बाद में यहाँ पर पैटर्न मिले तो यहाँ से ऊपर की साइड में, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर स्लोली अगर बाइंग आए और उसके बाद में यहाँ तक अगर मार्केट आ जाए इस रेजिस्टेंस लेवल के आसपास का, तो वहाँ पर अगर स्लोली जाए तो न्यूट्रल ओपनिंग होने के बाद में अगर स्लोली ऊपर की साइड में जाए तो वहाँ पर आप लोग यहाँ पर अगर पैटर्न भी अच्छे खासे मिल जाए, अ, मतलब रिवर्सल पैटर्न मिल जाए जो कि डाउन ट्रेंड के मतलब अप ट्रेंड को एक डाउन ट्रेंड के अंदर कन्वर्ट कर दे, इसे जो कैंडलस्टिक पैटर्न्स वगैरह होते हैं उनका भी इस्तेमाल आप लोग यहाँ पर कर सकते हो और इस रेजिस्टेंस लेवल के आसपास आप लोग सेलिंग प्लान कर सकते हो। दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कौन सी एरिया के अंदर हम लोगों को सावधान रहना है, वहाँ पर आप हमें ट्रेड वगैरह नहीं करना है, वो सब चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी। वीडियो पूरा एजुकेशनल पर्पज़ के हिसाब से था, मैंने आपको कोई भी बाय या सेल रिकमेंड नहीं किया, जस्ट मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है, मेरा जो एनालिसिस वो आपके साथ में शेयर किया। और दोस्तों अगर आपको लगता है कि कहीं अलग एनालिसिस है आपका और आपको लगता है कहीं अलग डायरेक्शन में मार्केट जा सकता है तो कमेंट बॉक्स के अंदर आप जरूर बता सकते हो। वीडियो अच्छा लगे Like Share Subscribe कर देना। और दोस्तों अगर आपका कोई भी डीमैट अकाउंट अभी तक नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, जहाँ से जाकर के आप अपना खुद का डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो। So thank you so much for watching this video. चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर।